आज हम बनाएँगे खट्टा मीठा और चटपटा सा आंवले का गटागट, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी भी है। और तो और आप इसे महीनों भर से ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके भी रख सकते हो। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें एक बाउल में पानी डाल देना है और इसमें आंवला डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से ढककर सात से आठ मिनट के लिए उबाल लेंगे। आप चाहो तो इसे स्टीम भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पे आधा किलो के करीब आंवला लिया था और उबालने के बाद हम इसे पानी से अलग कर लेंगे और आंवले के अंदर जो बीज होते हैं ना, उस बीज को हम अलग कर देंगे। तो इसी तरीके से मैंने सभी आंवले के बीज को अलग कर दिया। ये थोड़ा सा गर्म था तो मुझे इसके बीज को निकालने में थोड़ा सा हाथ भी मेरा पक रहा था। खैर मैंने जैसे तैसे सारे आंवले के बीज को निकाल लिया है। अब हम इसे मिक्सी जार में डाल देंगे और इसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। अगर आपको ग्राइंड करने में दिक्कत हो तो आप इसमें थोड़ा सा एकदम हल्का सा पानी ऐड कर सकते हो। अब ये एकदम बारीक पेस्ट जैसा तैयार हो गया है। तो अब हम इसे क्या करेंगे, एक पैन में डाल देंगे। अब हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए कम से कम तीन से चार मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे। इसे भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं तो अब हम इस स्टेज पे ऐड करेंगे जैगरी यानी गुड़, जो कि मैंने आधा किलो के करीब ही लिया है, क्योंकि आधा किलो के करीब आंवला था तो आधा किलो के करीब ही हम इसमें गुड़ डालेंगे। अब हम इसे मिक्स करते हुए तब तक पकाएँगे जब तक गुड़ अच्छी तरीके से मेल्ट नहीं हो जाता। अब गुड़ अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले, जैसे कि एक बड़ी चम्मच के करीब भुना जीरा powder, one by half table spoon के करीब काली मिर्च powder, one by half table spoon के करीब अजवाइन, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, दो बड़ी चम्मच के करीब आमचूर पाउडर डाल देंगे। और इसके बाद हम इसमें one by half table spoon के करीब हींग डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और इसमें one by half table spoon के करीब ही लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। और इन सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए तब तक पकाएँगे जब तक ये इकट्ठा होना स्टार्ट नहीं हो जाता, यानी जो जमने की कंसिस्टेंसी होती है ना, उस स्टेज तक। अब ये इकट्ठा होना स्टार्ट हो गया है तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। और एक बात, मैंने इस सभी प्रोसेस को लो टू मीडियम फ्लेम पे ही किया है। अब हम इसे कटोरी में डाल देंगे और जब ये छूने लायक हो जाएगा ना तो हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे पीसी हुई चीनी में रोल करेंगे और इसे अच्छी तरीके से स्मूथ कर लेंगे। तो बस अब ये तैयार है। आप भी इसे ज़रूर से ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा। चलो बाय।